नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. शत्रु बाधा, नजर दोष, तंत्र क्रियाओं से मुक्ति, कर्ज मुक्ति के लिए लाल मिर्च का महाप्रयोग किया जाता है। यहाँ तक कि अगर आपका पैसा किसी ने ले लिया है पर वापस करना नहीं चाहता तो भी आप कर सकते हैं लाल मिर्च का महाप्रयोग। और अगर दुकान भी बांध दे आपका व्यापार दुकान, तो भी लाल मिर्च के प्रयोग से आप उस बंधन को काट सकते हैं। तो आज हम आपके साथ जुड़े हैं बहुत सारे टोटकों के साथ, लाल मिर्च के उस महा टोटके के बारे में बताएंगे जो आपके हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा। तो चलिए जानते हैं विस्तार से। कभी-कभी होता है आपके अपने लोग भी आपसे जलते हैं और आसपास वाले लोग तो ज़रूरी नहीं है कि हंस के बात करते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा भाव रखते हैं, क्योंकि इस आधुनिक युग में लोग लोगों का भलाई कम करते हैं और अपनी पहले सोचते हैं। कोई बात नहीं, होना भी चाहिए। लेकिन चलिए शुरुआत करते हैं कि आखिर अगर आप मान लेते हैं आपका पैसा किसी ने ले लिया, आपको देना नहीं चाहता, तब क्या करेंगे? तब आपको रविवार के दिन से ये काम शुरू करना है। आपको पूरे आ, कम से कम 27 दिन, अगर आप पुरुष हैं तो, महिला हैं तो 21 दिन लगातार करें। अगर आपको लगे कि बीच में छूट जा रहा है किसी कारणवश, तो आपके बदले में कोई और भी कर सकता है। मन में भाव रखिएगा और मन में दुविधा मत रखिएगा कि होगा कि नहीं, ऐसा मत रखिएगा। मन में रखिए कि हम दे रहे हैं भगवान को, ये काम कर रहे हैं और मेरा कार्य पूरा होगा।
जीवन में परेशानियां बहुत हैं, सपने भी बड़े हैं और जब उन सपनों को पूरा करने में परेशानियां आए तो थोड़ा सा दिल बैठ जाता है।
क्योंकि जो आप सोचते हैं वही होता है, इस बात को हमेशा याद रखिए। तो आपको लाल मिर्च के बीज चाहिए होंगे, आपको मार्केट में भी मिल जाएगा, किराने की दुकान में कहिएगा तो वो नीचे के जो मिर्च वो लोग बेचते हैं नीचे में रहता है बीज, या फिर आप लाल मिर्च के बीज निकलवा लें और एक डब्बे में रख लें।
कभी-कभी तो रातों की नींद उड़ जाती है, कभी शत्रु इतने परेशान करते हैं कि लगता है सब कुछ खत्म हो रहा है। अब ऐसे में दो ही मार्ग नजर आते हैं, या तो सब कुछ छोड़ दें या फिर डट के सामना करें।
ग्यारह दाने या फिर एक चुटकी बिना गिने आपको लेना है और लोटे में जल में लेके सुबह सुबह डालना है और ले जाकर भगवान सूर्य को अर्पित कर देना और सूर्य जी से प्रार्थना करें सूर्यदेव से कि प्रभु हमारा पैसा जिसने लिया है उनको सद्बुद्धि दें कि हमें वापस कर दें।
अब डटकर सामना भी व्यक्ति करे तो कितना करे। कई बार तो लोग तांत्रिक क्रियाएं कर देते हैं, टोने टोटके करवा देते हैं, कई बार तो बहुत बुरी तरह से फंस जाते हैं, तब वहां से बाहर निकलने के रास्ते नहीं मिलते। आज हम आपको लाल मिर्च, लाल मिर्च तो हर किसी के घर में होता है, लाल सूखी हुई मिर्च।
लगातार करना है ये प्रयोग, फिर देखिए कैसे आपका पैसा सामने से आकर देके जाएगा।
अब जीवन के हर बाधा को दूर करने के लिए ये लाल मिर्च रामबाण उपाय का काम करती है, क्योंकि आज जो हम आपको टोटके बताने वाले हैं, इस टोटके को आप करके जीवन की हर कठिनाइयों से बाहर निकल सकते हैं। तो सबसे पहले तो एक बात जान लें, अगर आप कर्जों की समस्या से परेशान हैं या पैसा आपका कहीं फंस गया है, जीवन में कैसी भी धन की समस्या हो, एक छोटा सा प्रयोग करें। देखिए, आप रोज नहाते भी होंगे, भगवान सूर्य को जल भी देते होंगे, ये हमें पता है, क्योंकि अमूमन हर व्यक्ति नहाकर भगवान सूर्य को जल अर्पित करता है। नहीं करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रविवार के दिन से शुरू करके लगातार 27 दिन तक ये आपको प्रयोग करना है। अगर आप महिला हैं तो लगातार 21 दिन तक प्रयोग करें।
तो धन की मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए ये प्रयोग बहुत सिंपल है, इसको कीजिएगा, आपको लाभ होगा। लाल सूखी हुई मिर्च के बीज, वैसे आपको मार्केट में भी बीज मिल जाएंगे, या फिर आप थोड़ा सा लाल सूखी मिर्च खरीद के ले आएँ, उसमें से बीज निकाल कर एक डब्बे में स्टोर कर लें। अब या तो ग्यारह दाने लाल सूखी हुई मिर्च के बीज जल में डालकर भगवान सूर्य को अर्पित करें। अगर आप चाहें तो एक चुटकी यूं ही बिना गिने एक चुटकी उठाकर जल में डालकर भी अर्पित कर सकते हैं। जब जल अर्पित कीजिए तो भगवान सूर्य से प्रार्थना करें कि जीवन में जो धन की मुश्किल है, जो लोग आपके पैसे लेकर बैठ गए हैं, जो कर्जों की समस्या है, जैसी भी धन को लेकर कोई भी परेशानी हो, उनसे प्रार्थना करें। और वहीं पर हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए, खड़े खड़े या बैठकर, जैसी भी सुविधा हो। आप चाहें तो घर के अंदर भी आकर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यकीन मानिए, इन लगातार करना है आपको इक्कीस दिन या सत्ताईस दिन। लड़का है तो सत्ताईस दिन, लड़की है तो इक्कीस दिन। अब मान लेते हैं आप नहीं कर पा रहे हैं, किसी कामवश आप घर से दूर हैं, आप नहीं कर पाएंगे, छूट जाएगा, कोई बात नहीं, आपके कोई घर के लोग ही आपके बदले में कर देंगे। तो ये मिर्च बड़े जादू का काम करते हैं, इसको करके देखिए, आपको लाभ होगा। अब हम दूसरी बात करते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, आपके शत्रु विरोधी दुश्मन बहुत परेशान करते हैं। आपको तो पता है जीवन में सुख दुख आते जाते रहते हैं, लेकिन अगर सिर्फ दुख ही दुख हो, सुख का नामो निशान ना हो, तब तकलीफ होती है। बहुत बार कुछ ऐसी समस्या होती है कि जो खत्म ही नहीं होती। अब इन समस्याओं के कारण आपके जीवन में हर काम में रुकावटें आती है, बाधाएं आती है, आपका मनोबल टूटता चला जाता है। ऐसे में एक छोटा सा टोटका जो आपको इन तमाम परेशानियों से, समस्याओं से बाहर निकालेगा। तो आज लाल मिर्च के टोटके बहुत सिंपल हैं, आज हम आपको बताएंगे। चलिए, आपको लगे कि शत्रु विरोधी बहुत एक्टिव हो गए हैं, बहुत परेशान कर रहे हैं, आप व्यापारी हैं, यहाँ शत्रु शत्रुता निकाल रहे हैं, आप शॉपकीपर हैं, यहाँ पर ये हाल है, आप जॉब करते हैं, आपके ऑफिस में शत्रु हैं, क्या करेंगे? देखिए, किसी भी मंगलवार या शनिवार की रात आपको ये काम करना है, क्योंकि मंगलवार और शनिवार की रात टोटके अगर किए जाएं तो वो विशेष फल देते हैं। क्या करेंगे? अपने घर से बाहर निकलकर मिट्टी में एक छोटा सा गड्ढा करें। अब पांच लाल सूखी मिर्च, याद रखिए पांच लाल सूखी मिर्च ले लें, अपने सर से अपने उल्टे हाथ में रखें, यानी बाएं हाथ में रखिए। शत्रु का नाम लेते हुए पांच बार अपने सर से उल्टा वार ले। उल्टा वारना मतलब घड़ी की दिशा में नहीं, बल्कि विपरीत दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज बार लें। अब शत्रु का नाम लेते रहना है। इसके बाद इस मिर्च को आप उस मिट्टी में जो आपने गड्ढा किया है उसमें डाल दें, मिट्टी ढक दें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाए। शत्रु आपको परेशान नहीं करेंगे, वो शांत हो जाएंगे खुद ब खुद। बहुत सिंपल है ये प्रयोग करना। और ये प्रयोग जब कीजिएगा ध्यान रखिएगा कोई टोके नहीं, देखे नहीं, आपको चुपके से करना है। शाम के समय भी कर सकते हैं, अर्ली मॉर्निंग भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो तमाम परेशानियों का को दूर करने के लिए ये प्रयोग रामबाण है, इसका प्रयोग कीजिए। शत्रु आपसे शत्रुता रख ही नहीं पाएंगे, आपको परेशान कभी नहीं कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं, कभी-कभी क्या होता है ना, जीवन में बहुत सारी परेशानियां होती है, रातों की नींद खो जाती है, आपको समझ में नहीं आता इन मुश्किल हालातों से आप बाहर कैसे निकलें। तब एक छोटा सा काम करें, 21 सूखी हुई लाल मिर्च के बीज ले लें। 21 मतलब 21 दाने सूखी हुई लाल मिर्च के बीज ले लें। रात में सोने के पहले एक कागज़ पर रखकर इसको अपने सिरहाने रख लें और अगले दिन इसको अपने सर से, सर के ऊपर से 7 बार वार लें और ले जाकर अपने घर से बाहर फेंक दें। आप चाहें तो पानी में सूखी लाल मिर्च के बीज डालकर भी अपने सिरहाने रखकर बाहर फेंक सकते हैं। इससे जीवन की समस्त परेशानियां दूर हो जाती है। अब आते हैं आपके बिजनेस व्यवसाय पर। कई बार होता है आपका बिजनेस अच्छा नहीं चलता, लाख प्रयास कर लो, लगता है किसी की नज़र लग गई है, तब क्या करेंगे? एक छोटा सा काम करें। बिजनेस की काम की बाधाओं को दूर करने के लिए एक लोटा पानी ले लें या एक जग पानी ले लें, ग्लास में भी ले सकते हैं, उसमें 21 दाने लाल मिर्च के डाल दें। अब इस पानी को अपने ऊपर से 7 बार उल्टा वार लें, घर से बाहर रोड के ऊपर बाहर रोड पे फेंक दें। चुपके से करना है, पीछे मुड़कर मत देखिएगा। काम की समस्त बाधाएं दूर होगी, किसी की भी नज़र, हाय, बद्दुआ, दोष, हर तरह की परेशानी से मुक्ति मिलेगी। कई बार होता है लोग घर में बीमार पड़ जाते हैं, जल्दी ठीक ही नहीं होते, दवा भी काम नहीं करती। एक छोटा सा काम कीजिएगा, 7 लाल मिर्च ले लें, बिल्कुल साबुत सुंदर सा देख कर लीजिएगा। अब थोड़ा सा काला तिल ले लें और फिटकरी का छोटे छोटे टुकड़े ले लें, 7 टुकड़े मिल जाए तो अच्छी बात है। और इसके साथ ही जायफल, जायफल आपको मार्केट में मिल जाएगा। छोटे बच्चों को जब तेल लगाया जाता है ना, तो तेल के कटोरी में जायफल को रखा जाता है ताकि बच्चे को नज़र ना लगे। तो आपको मार्केट में पूजा सामग्री के दुकान में मिल जाएगा, जायफल ले आइएगा एक। अगर जायफल नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, आप 7 काली मिर्च ले लीजिएगा।
अब इसको लाल कपड़े में बांधकर पोटली बना लें। जो व्यक्ति बीमार हैं उनके सिरहाना शुक्रवार के दिन रात में रख दें। अगले दिन इस पोटली को पीपल के पेड़ के नीचे यानी शनिवार की सुबह चुपके से रखाइए, पीछे मुड़कर मत देखिएगा। उनके स्वास्थ्य में जो परेशानी होगी वो समाप्त हो जाएगी और धीरे धीरे वो ठीक हो जाएंगे। बहुत सिंपल प्रयोग है, काम की समस्त बाधाएं भी दूर करेगा, स्वास्थ्य भी अच्छा करेगा। हम आपसे।